तो Article 1, uh, it says name and territory of the union. तो सबसे पहले जो चीज समझने वाली है कि बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है कि यूनियन का मतलब क्या है और टेरिटरी का मतलब क्या है। तो पहले ये समझने की कोशिश करते हैं। अगर मैं बात करूँगा टेरिटरी की, तो टेरिटरी में जो है आपका आ जाएगा स्टेट्स प्लस यूटीज, ठीक है, ठीक है। और यूनियन का मतलब है ये है कि ओनली मींस ओनली स्टेट्स। हमारे टोटल कितने स्टेट्स हैं? टोटल हैं 28 स्टेट्स हैं। क्या यूनियन में यूनियन टेरिटरीज आएँगी? बिल्कुल नहीं आएँगी, ठीक है। तो यूनियन और टेरिटरी के बीच में आपको फर्क हो जाना चाहिए। अगर मैं टेरिटरी की अगर मैं बात करूँ, कल को जाके अगर इंडिया चाइना के, चाइना के अंदर जाके कोई टेरिटरी कैप्चर करता है तो वो क्या बन जाएगा? वो बन जाएगा इंडिया का टेरिटरी, ठीक है। वो आपका यूनियन नहीं बनेगा, ठीक है। Any acquired, any acquired territory in China, territory in China. तो ये थोड़ी सी चीजें जो है आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। अब ये जो है Article 1 में किसके बारे में हम लोग बात करेंगे? So Article 1 will talk about India, that is Bharat, shall be a union of states. The states and the territories thereof shall be specified in the first schedule. तो हम लोगों ने बात करी थी, उसमें शेड्यूल करते टाइम हम लोगों ने बात करा था कि शेड्यूल 1 में क्या आएगा आपका, state and its territories, the union and its territories. अब इसमें बात करा गया है, इसमें डिफाइन करा गया है कि भाई इंडिया की टेरिटरी जो है वो क्या-क्या होगी। तो सबसे पहले टेरिटरीज ऑफ द स्टेट मैंने बात कर लिया, देन हमने बात कर लिया यूनियन टेरिटरी के बारे में। ये देखिए स्टेट्स हो गया, यूनियन टेरिटरी हो गया, और कोई भी अदर टेरिटरी, कोई भी अदर टेरिटरी जिसको इंडिया ने जो है ओवर टाइम एक्वायर किया है। <clears throat> Next will talk about Article 2। Article 2, ये प्रोविजंस थोड़े से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जिसको आपको थोड़ा सा ध्यान में रखने की जरूरत है, ठीक है। अब अगर मैं बात करूँ Article 2 की, Article 2 सेज एडमिशन और एस्टैब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट्स, ठीक है। तो किसी भी टेरिटरी को अगर हिंदुस्तान का पार्ट बना सकते हैं यूजिंग सिंपल मेजोरिटी, तो उसके लिए क्या होगा, उसके लिए क्या होगा। अब ये जो Article 2 की अगर मैं बात करूँ, इसमें जो मेजोरिटी यूज होगा वो कौन सा यूज होगा, वो यूज होगा सिंपल मेजोरिटी। सिंपल मेजोरिटी का मतलब ये है कि पार्लियामेंट जो है, पार्लियामेंट जो है वो क्या बनाएगी, पार्लियामेंट जो है वो लॉ बनाएगी, ठीक है। एडमिशन और एस्टैब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट्स। अगर एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूँ, अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूँ, इसी आर्टिकल के थ्रू जो है सिक्किम को, सिक्किम को under Article 2A, Sikkim to be associated with the union, under Article 2A के तहत जो है सिक्किम को इंडियन यूनियन का जो है पार्ट बना लिया गया था, ठीक है। यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हो जानी चाहिए चीजें। 3 says the formation of new states and alteration of areas, alteration of areas, boundaries or names of existing state. तो parliament by law, parliament by law may form a new state by separation of territory from any state or by uniting. तो यहाँ पे जो हम लोग कीवर्ड का इस्तेमाल करेंगे, इंटरनल रीएडजस्टमेंट। यहाँ पे मैं बात करूँगा क्या, इंटरनल रीएडजस्टमेंट की जो है मैं यहाँ पे बात करूँगा, इंटरनल रीएडजस्टमेंट। एग्जाम्पल आप लोगों को ये चीजें पता होंगी कि तेलंगाना जो है, ठीक है, तेलंगाना को इंडिया का पार्ट बना दिया गया, तेलंगाना को इंडिया का पार्ट बना दिया गया अंडर आर्टिकल थ्री। आप लोगों को थोड़ा सा नॉइज आ रहा होगा, थोड़ा सा आप लोग वो कर लीजिए। यहाँ तक क्लियर है आप लोगों को? Parliament by law Telangana, Telangana को इंडियन यूनियन का पार्ट बनाया गया था, इंडियन यूनियन का पार्ट बनाया गया था अंडर आर्टिकल थ्री ए, ठीक है। अब यहाँ पे जो है एक वर्ड इस्तेमाल किया गया है, उसको बोलेंगे इंटेग्रिटी। आप लोगों ने प्रियम्बल में भी देखा होगा कि यहाँ पे उसकी बात करी गई है, इंटेग्रिटी की बात करी गई है। तो इंटेग्रिटी का मतलब है क्या? और मैंने आप लोगों को बताया था कि इंदिरा गांधी की सरकार ने जो है इस वर्ड को जो है इस्तेमाल किया था, ठीक है। सो इंटेग्रिटी का मतलब ये हो जाता है कि भाई territory of India can not be taken by anyone, ठीक है। अगर मैं बात करूँ, उसमें हम लोगों ने बात करा था हिंदी, हिंदू और हिंदुस्तान के बारे में, वो सेक्युलर वो जो था, इसीलिए जो है इंदिरा गांधी ने आके आपका सेक्युलर, सेक्युलर वर्ड का इस्तेमाल किया था। अगर मैं बात करूँगा आपकी इंटेग्रिटी के लिए, इंटेग्रिटी का मतलब सिंपल सा ये होता है कि territory of India can not be taken away by anyone, but यहाँ पे आ जाता है, बट अगर फॉर्मेशन हुआ नया स्टेट का, फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्टेट्स, जैसा कि मैंने आपसे कहा, ये मेनली फोकस करेगा किसके ऊपर, इंटरनल रीएडजस्टमेंट के ऊपर, ठीक है। अगर कोई भी फॉर्मेशन हमें करना पड़ा किसी भी नए स्टेट का, तो parliament by law can change the name, ठीक है, can change the name, can change the area और बाउंड्री किसके अंदर, ये करेगा अंडर आर्टिकल थ्री के अंदर, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। Increase the area of the state, diminish the area of the state, alter the boundary of the state, वो सारा का सारा किसके अंदर होगा, आर्टिकल थ्री के अंदर होगा, ठीक है। उसके बाद अब इसको, इसको समझने के लिए एक चीज और हमें समझनी पड़ेगी कि अंडर आर्टिकल थ्री का जो है प्रोसीजर क्या है, अंडर आर्टिकल थ्री जो है इसका प्रोसीजर क्या है। तो प्रोसीजर ये है कि सबसे पहले जो है council of minister, council of minister, ठीक है, वो क्या पास करेगा, वो पास करेगा बिल, तो बिल पास करेगा, ठीक है, या बिल प्रिपेयर करके जो है किसके पास जाएगा, वो जाएगा प्रेसिडेंट के पास। अब प्रेसिडेंट जो है ये जो इंफॉर्मेशन है वो शेयर करेगा, ठीक है, किसके साथ शेयर करेगा, स्टेट के साथ जो है वो इंफॉर्मेशन को शेयर करेगा या फिर स्टेट को जो है इन्फॉर्म करेगा। अब स्टेट का रिस्पॉन्स या तो यस में होगा या फिर नहीं होगा। अगर स्टेट का रिस्पॉन्स नो होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, <clears throat> कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर स्टेट बोले ना। और ये प्रेसिडेंट के पास मतलब introduced bill in the parliament, introduced Bill in the parliament, introduced bill in the parliament, ठीक है। और जैसा कि मैंने बोला जो मेजॉरिटी होगी पास होगी किससे, क्योंकि यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं है तो सिंपल मेजॉरिटी से जो है ये क्या हो जाएगा, ये सिंपल मेजॉरिटी से पास हो जाएगा। समझ में आ गया, introduce bill in the parliament. और अगर स्टेट ना बोले तो भी जो है कोई फर्क नहीं पड़ेगा, because state की जो है इस केस में पावर नहीं है। और इसीलिए हम लोगों ने बात करी थी कि इंडिया का जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, वो स्ट्रक्चर कैसा है, वो है क्वेसी फेडरल स्ट्रक्चर, ठीक है। वो क्या है, वो है क्वेसी फेडरल स्ट्रक्चर, जिसमें कि जो यूनियन होता है वो आपका स्ट्रांग होता है और स्टेट्स जो होती हैं वो आपकी वीक होती हैं। अब अगर मैं बात करूँ Article 4 की, अब Article 4 में ये है कि भाई अगर इंडिया को जो है अगर टेरिटरी किसी को देना पड़ जाए, लेट सपोज कि हमें जो है बांग्लादेश को टेरिटरी देना है, ठीक है, बात इसका मतलब ये है कि मान लीजिए कि हमें जो है बांग्लादेश को टेरिटरी देनी है, उसके बाद कुछ टेरिटरी, तो उसमें जो है हमें क्या करना पड़ेगा, हमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। अगर हम किसी भी अपनी टेरिटरी को जो है बांग्लादेश को देते हैं तो हमें जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है करना पड़ेगा, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे Article 4 में क्या बोला गया है कि any change that will be done to schedule 1 and schedule 4 while creating a new state will not be called as constitutional amendment. अब सवाल ये उठ जाता है कि भाई कि क्या हम कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज कर सकते हैं बिना अमेंडमेंट के? तो बिल्कुल कर सकते हैं, अंडर Article 4 हम लोग कर सकते हैं। और बोलने का मतलब ये है कि सी कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज के लिए हम लोग दो चीजें कर सकते हैं, ठीक है। अगर हमें कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज चाहिए, अगर हमें कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज चाहिए तो हमें दो चीजें कर सकते हैं। द फर्स्ट इज हम लोग अमेंडमेंट, अमेंडमेंट कर सकते हैं, और दूसरी चीज हम लोग क्या कर सकते हैं, सोचिए जरा, हम लोग लॉ लेके आ सकते हैं, ठीक है। अब दोनों में दिक्कत क्या है, अगर मैं पार्लियामेंट्री लॉ की अगर मैं बात करूँ, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि इसको जो है पास करा दिया जाएगा किससे, सिंपल मेजॉरिटी से, ठीक है। इसको अगर, अगर मेरे को कोई भी मैं लॉ लेकर आता हूँ इससे रिलेटेड, तो under, under, uh, with, with simple majority जो है मैं कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज कर सकता हूँ। बात अगर मैंने अमेंडमेंट की करी तो यहाँ पे मेरे को चाहिए होगा two by third present and voting plus 50% of the strength of the house, 50% of the strength of the house, strength of the house, ठीक है। अब ये जो है, ये जो है डिफिकल्ट टास्क है, it is more difficult to achieve, more difficult to achieve, जैसा कि मैंने आपसे कहा था, इसीलिए मोर डिफिकल्ट टू अचीव, इसीलिए हम लोगों ने बात करी थी जो Indian Constitution का जो कैरेक्टर होता है वो रिजिड होता है, कि इतनी आसानी से कोई भी सरकार जो है आके चेंज नहीं कर सकती। ठीक है, आप लोग इसको एक बार पढ़ लीजिएगा। दूसरी चीजें ये है कि जो भी हमने इस सिंपल मेजोरिटी की बात करी, उनके जो प्रोविजंस हैं उनको आपको थोड़ा-थोड़ा ध्यान में रखना पड़ेगा। ठीक है, कौन सा क्या हो जाए, जैसे कि मैंने वो टैबुलर फॉर्म में, तो जो भी कंफ्यूजन वाला पार्ट है, जो भी डिफरेंशिएटिंग वाला फैक्टर है, सारे नहीं बोलूँगा, जो भी डिफरेंशिएटिंग वाला पार्ट है उसको जो है आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना पड़ेगा। I just hope article 4 आप लोगों को समझ में आ गया। अब एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन का, तो ये जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है वो बेसिकली एक सी जोन होता है जिसको यू, जिसको, जिसको कौन प्रिस्क्राइब करता है, UN convention, UN convention on the law of the sea, union convention of the law of the sea. अगर मैं इंडिया का मैप बना के आप लोगों को दिखाऊं, ये देखिए, तो यहाँ पे आपको पता है कि ये जो है आपका वाटर बॉडी है यहाँ पे, ठीक है, वाटर बॉडी है यहाँ पे। तो इसके जो आसपास का जो इलाका होगा उसको भाई वो क्या किसी की सॉवरेनिटी के अंदर आएगा या फिर किसी के स्टेट के अंदर आएगा, ठीक है। तो क्या है, किस तरीके से चीजें हैं, तो सबसे पहले आपको ये समझना है कि भाई एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो है ये आपका क्या होता है। तो basically it's a sea zone, it's a sea zone जिसको प्रेस्क्राइब कौन करेगा, जिसको प्रेस्क्राइब करेगा UN convention on the law of the sea, ठीक है। ओवर विच, ओवर विच इसके ऊपर जो है state has special rights over the exploration and the use of marine resources. तो ये वाला जो, ये वाला जो जोन है, ये वाला जो जोन है, इस केस में स्टेट के पास जो है स्पेशल राइट होती है, स्पेशल राइट होती है, जिससे कि वो क्या कर सके, जिससे कि वो जो मरीन, मरीन रिसोर्सेज है उसको यूज कर सके और, और एक्सप्लोरेशन, एक्सप्लोरेशन अगर उसको करना है तो वो भी कर सकता है, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे अगर हम लोग ये इसको देखेंगे, इस डायग्राम को देखेंगे, ये आपका मान लीजिए बेसलाइन है, तो बेसलाइन से 12 नॉटिकल माइल हमारा क्या पड़ता है, टेरिटोरियल सी पड़ता है। तो टेरिटोरियल एरिया में जो है, टेरिटोरियल एरिया में जो है फुल सॉवरेनिटी, क्या फुल, फुल सॉवरेनिटी। आप लोगों को अगर थोड़ा भी डिस्टर्बेंस हो रहा है, just manage, uh, this time and make sure कि आगे से जो है इस टाइप की कोई भी चीजें ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, territorial sea, full sovereignty over the waters, Full sovereignty over the waters, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं इकोनॉमिक जोन में, तो ये जो है एक सॉवरेन राइट है, फुल सॉवरेन यहाँ पे नहीं मिलेगा, बट ये एक सॉवरेन राइट है, ठीक है, जिसको आ, जो किसके पास होगा, जो होगा कोस्टल स्टेट के पास, coastal states rights below the surface of the sea, below the surface of the sea, ठीक है, यहाँ तक ओके। तीसरी जो चीज आपको नोट डाउन इसमें करनी है वो ये करनी है कि फोर्टीथ अमेंडमेंट जो है इससे रिलेटेड आपको ध्यान में रखना है। एक फोर्टीथ अमेंडमेंट आपका हुआ था 1976 में, ठीक है। कौन सा आर्टिकल था? आर्टिकल था आपका 297। और ये जो है ये क्या है इसमें कि all lands, minerals and other things of value underlying the ocean within the territorial water और ईईजेड जो है वो किसके पास है? ये जो है आपका यूनियन ऑफ इंडिया के पास है, यूनियन ऑफ इंडिया के पास है। अब जैसा कि मैंने आपसे बोला कि इकोनॉमिक ये जो है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन को इसको प्रिस्क्राइब कौन करता है? इसको करता है U N C L O S, ये वाली बॉडी करती है। तो क्या हम लोगों ने बात करी थी सॉवरेनिटी की, क्या आपको लगता है कि क्या इंडिया के पास जो है, क्या इंडिया सॉवरेन है? ठीक है, तो नहीं है, ट्रूली सॉवरेन जो है वो नहीं है। बट यस, अगर आपको आया क्वेश्चन में आया तो you will write कि भाई India is a sovereign country. But आपको ये चीजें पता होनी चाहिए कि इतने सारे एग्रीमेंट्स होते हैं, इतने सारे जो है हम लोग पैक्ट साइन करते हैं, तो कहीं ना कहीं जो है, कहीं ना कहीं जो है वो इम्पैक्ट तो करता है हमारी सॉवरेनिटी के ऊपर, ठीक है। ये कुछ बेसिक चीजें थी जो मेरे को आप लोगों के साथ शेयर करना था। ये आ जाएगा आपका, ये किसके अंदर आ जाएगा? ये आपका आर्टिकल 3 के अंदर जो है आप इसको पढ़ सकते हैं,